ओम स्यांति व्यार्थ संकल्प मनुस की खुशी के सत्रू है जो स्रेष्ट ग्यानी और योगी व्यार्थ संकल्पों पर विजय प्राप्त कर लेता है वो बन जाता है विजय माला का चमकता हुआ मन का क्योंकि व्यार्थ संकल्पों को छोड़े विना योग यूग तिस्थिती तो बन नहीं सकती हम लगातार चर्चा करा रहे हैं और सभी हम पूर्ण विश्वास है कि विहर्थ संकल्पों के प्रकौप को धीमा करते-करते उन्हें नस्ट करेंगे हमारे परियास की आपको अवस्ज मदद मिलेगी आज हम ले रहे हैं महों के कारण कितने संकल्प चलते हैं मनुसको महों एक ऐसी चीज है जो बड़ा नेचूरल है लाइफ में एक मा का अपने बच्चों से महों पती बतनी के बीच में महों ओमन सी बात है इसमें कुछ आश्चर ये भी नहीं और कोई ये भी नहीं कह सकता कि नहीं होना चाहिए वो तो होता ही है वस्तूओं में महों जो चीज हमारे पास हैं साधन हैं उनमें मनुसकी आसक्तियां रहती हैं महों मनुसको दुख भी बहुत देता है और मन पर एक बुरा प्रभाव भी बहुत डालता है मान लो मा के दो बच्चे हैं बड़े हो रहे हैं वो प्यार से रहते हैं आज्याकारी बन कर रहते हैं मा को सम्मान देते हैं तो मा बहुत प्रसंद होगी गोरानवित रहेगी और यदि वो विरोध करने लगें यदि वो उल्टा सुल्टा जवाब देने लगें यानि अनादर करने लगें तो फिर सभी जानते हैं क्या होता है अब ये व्यर्द संकल्पों का प्रकोप क्योंकि जिस से emotionally मनुस जुड़ा रहता है भावनाओं के साथ जुड़ा रहता है उसकी हर्चीच का गहरा प्रभाव मनुस पर पड़ता है अब परिवार जहां बहुत प्यार होता है बच्पन से वह कैसा संबंध है जिसको नकारा नहीं जा सकता जिसको छोड़ा नहीं जा सकता है और आजकल तो कहें कहीं दुविधा ये भी हो गई है कि न लोग निभा सकते न छोड़ सकते क्या करें हम मौह की रस्चियों को जब तक हम ढीला नहीं करेंगे ये मौह से उठने वाले संकल्प विकल्प व्यार्थ संकल्प हमें परिशान करते ही रहेंगे दुख ही करेंगे और जब वन उस दुखों में होता है उसके मन में विचार तो कम चलते हैं पर नहीं जाने वो क्या सोच लेता है आजकल बहुत केस हो रहे हैं अचानक मृत्यू और बहुत ही परिवारों को इस बड़ी द्रास्दी से गुजरना पड़ रहा है जवान लड़के जा रहे हैं जिसका पती जा रहा है समय का प्रकोप चल रहा है हम देखते हैं उन माताओं की पिताओं की उदासी इंता कैसे उदास हो जाते हैं अकेलापन लगने लगता है, संसार असार लगने लगता है, क्या करें अब? इस इस्तिती में भी संकल्प जादा नहीं होते, लिकिन एक सदमा बैठ जाता है, किसी के बच्चे की पीछे मृत्ति हुई, और उस एक दम ऐसा हो गया, जैसे उसका संसार में कोई नहीं है, सब कु जोटा बच्चा भी है, लेकिन घर में माहूल, गमगीनी का हुगया, बहुत प्रेक्टिकल बाते हैं, असर आता है, हम यह तो बिल्कुल नहीं कह सकते, कि असर नहीं आना चाहिए, आना तो नहीं चाहिए, पर इसके लिए तो बहुत परिपक्विस्थिती की जरुरत है, हम अपने महों को आत्मिक प्रेम में बदलते चलें, और ज्ञान की पराकास ठाक को प्राप्त करें, बिना उसके यह अटेजमेंट बहुत कस्त देगा, वस्तों में हैं, जिन वस्तों को पदार्थों को मनुस बहुत कमा कर, उनका सरजन करता है, बाजार से खरेद के लाता है, अब क्योंकि गाठी कमाई है, मेहनत करके, कमाई करके वो चीजे प्राप्त की हैं, उसमें मनुस की आ सकती होना बड़ा स्वाभाविक है, और अगर वो चली जाए, अगर वो चेन जाए, तो व्यर्त संकल्पों का बहुत मनुस को बेचेन करने लगता है, किसे ने अपनी सा समाई से एक मकान ही बनाया, लेकिन गड़बड हो गई, आजकल भिन-बिन तरह की गड़बड हो रही है, कहीं बिल्डर गड़बड करते हैं, लेन-देन में गड़बड करते हैं, एक ही मकान दो को बेच देते हैं, तीन को बेच देते हैं, लोप का समय है, कल्यूक का तमो परधान माहूल है, मान लो कुछ घडबड हो गई, मकान तूट फूट गया, नहीं अच्छा रहा, तो मन उसके मन पर गहरा बुरा और भाव इसका पड़ता है, और उसके संकल्पों की धारा तेज हो जाती है, ना जाने वो क्या-क्या सोचता है, समाज उसे क्या देगा, घर नहीं बनाये अब तक, लोग ना जाने क्या-क्या बोलेंगे, सबसे बड़ी चीज ये लोग लाज की होती है, जो मन उसको बहुत वियर्थ संकल्प चलवाती है, किसके बच्चे अच्छे ना निकलें, कहीं गलत अफेर में फंस जाएं, कहीं बुरे संग में फंस जाएं, बदनामी का डर, समाज क्या कहेगा, भविस्य क्या होगा, बहुत बुरा हाल हो जाता है, कहीं की लड़की गलत काम कर देती है, सारा परिवार चिंतित होता है, अब हमारे बच्चों की साधी नहीं होगी, तो वियर्थ संकल्पो का एक दम प्रकोप हो जाता है, उसका जीव पर बहुत बुरा असर पड़ता है, हम ज्यान का परियोग करेंगे, ज्यान के परियोग से इन बातों को थोड़ा हलका करेंगे, संबंदों में महों तो होता ही है, लेकिन हम यह न बोलें, सब का पार्ट भी अपना अपना है, सब का भागी भी अपना अपना है, हमसे उनका नाता भी कभी अच्छा है, कभी बुरा है, एक सर्टेन पीरियर्ट तक किसी का नाता रहता है, जब वो पीरियर्ट पुरा हो जाता है, तो वो एक्ति छोड़ के चल देता है, कोई प्रियेजन घर से चला गया, आ नहीं रहा है, कितने संकल्प चलते हैं, माताओं के बच्चे श्कूल में चले गए, आज एक गंटा हो गया, आने के टाइम से आए नहीं है, माता की धरकन तेज हो जाती है, संकल्प चलने लगते हैं, कहीं कुछ हो तो नहीं गया हुने, एक्सिडेंट का समय चल रहा है, कि पीछे से टक्कर तो नहीं मार दी, और फिर इससे जुड़े हुए हजारो संकल्प, एक माता बहुत परिसान रहती थी, बच्चे श्कूल जाते हैं, बहुत चोटे बच्चे हैं, चार बजे घर वापिस आना, उनको साड़े तीन से गेट पर खड़ी रहती थी, बार बार देखती थी उधर आए नहीं है, जब कि पता है, चार के बाद आएंगे, आए नहीं, आए नहीं, एक दिन थोड़ी सी देर हो गई, बास दुखी हो गई, चक्कर आने लगे, मेरे बच्चों का किसने अफरन तो नहीं कर लिया, उस जगे पर अफरन बहुत होते हैं, फिर वागे हसते बहलते खेलते, माता जी खुष, मैंने का तुमारे म इसका आफरन हुआ, उसका हुआ, मुझे भी ड़ड लगता है, मैंने का, तुम साउकार हो या मेडियम हो, क्या हम तो साधारन काम करने वाले हैं, मैंने का, तुमारे बच्चों को कोई उठा के बोजन अपने पास से खिलाएगा, क्या, साउकार हो, पे तो लोग सोचते हैं के बई, कुछ मिल जाएगा, तो हमारे जो बहुत संकल्प चलते हैं, उनको ठीक करके, हम कुछ सुन्दर संकल्प मन में क्रियेट करें, एक बात जो आपने बहुत सुनी होगी, मेरे साथ सब कुछ बहुत अच्छा होगा, कईयों कि लोग हो जाते हैं, कोई बेहोस कर देता एक दम हाकतार हो जाता है, जब इसका थोड़ा भी आभास होता है, लेकिन मेरे साथ सब कुछ बहुत अच्छा होगा, बाबा बैठा है, उल्टे को भी सीधा कर देगा, मुझे अपने शिव बाबा पर पूर्ण विश्वास है, ऐसे नसे में रहकर, हम अच्छे संकल्प ज जितने चलाएंगे, उतना मन हलका होगा, और हम देखेंगे, कि समस्या भी खतम होती जाती है, इसलिए याद रखेंगे, जितना पॉजिटिव सोचेंगे, उतनी समस्याओं का समधान होगा, हम भी व्यर्थ से बचेंगे, और समस्या भी ठीक हो जाएगी, ओम शंति